ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई, नोट डाउन करते जाना है ना, और थोड़ा बोलते रहो, क्लियर हो गया तो, है ना, चीजें, ठीक है, क्लियर हो गया तो आप बोल सकते हो, ठीक है, एकदम अच्छे से क्लियर, इतनी चीज क्लियर हो गई, ठीक है, clear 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 clear, है ना, yes sir yes sir yes sir, ठीक है ना, यहां तक क्लियर हो गया। अभी इसके आगे बहुत सारी चीजें आएंगी, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एरो जो बना है ना, पी से एन डायरेक्शन में एरो बना है, है ना, एरो की डायरेक्शन में ये करंट फ्लो कराता है, ये याद रखना। तीसरी चीज क्या है, तीसरा पॉइंट, ठीक है ना, तीसरा पॉइंट। अब एक चीज हम समझते हैं, अब एक चीज समझते हैं, ध्यान से देखना, देखो कितना लॉजिकल है चीजें, अभी आपको समझ में आ जाएंगी। अभी मैं इसका कैरेक्टरिस्टिक बनाने वाला हूं, इसकी करंट इक्वेशन लिखने वाला हूं, कैरेक्टरिस्टिक, और उस पर बेहतरीन बेहतरीन आज क्वेश्चन करेंगे, एकदम मजा आ जाएगा, ठीक है ना। चलो ये ध्यान से देखते हैं। आपने अभी क्या कहा, ये P है, ये N है, करंट ये जो डायोड है इस डायरेक्शन में ही अलाउ करेगा P से N direction में, मतलब करंट P से N direction में ही फ्लो हो सकती है through a diode. Current can never flow through a diode from N to P। ये बात एकदम दिमाग में बैठा लो और ये बहुत काम आएगा आगे जब हम चीजें करेंगे तो। अब एक चीज मेरे को बताओ, अगर ये कह रहा है कि ये P से N ही करंट अलाउ करेगा, और आपको एक बात परम सत्य पता है क्या, कि करंट हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ फ्लो होती है, इस चीज को ब्रह्मा भी नहीं बदल पाएंगे, मैंने बताया था कल ही। यानी कि अगर ये आपका P इंड हायर पोटेंशियल पे है, है ना, ये हायर पोटेंशियल पे है P इंड अगर आपका हायर पोटेंशियल पे, और ये अगर लोअर पोटेंशियल पे है, तभी डायोड करंट अलाउ कर सकता है फ्लो करने को। इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं? आपने कहा ये करंट इसी डायरेक्शन में अलाउ करता है, ये डायोड की प्रॉपर्टी है, और आपको ये पता है कि करंट कभी भी कब फ्लो हो सकती है, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल। मतलब डायोड से करंट तुम तभी फ्लो करा सकते हो जब उसके पी इंड का पोटेंशियल तुम हायर रखोगे कंपेयर टू एन इंड। ये बात समझ में आई कि नहीं? इस पॉइंट को मैं लिख देता हूं, diode allows the current allows the current to flow only if P end is at higher potential higher potential compared to N end. ये बात समझ में आई कि नहीं? ये बात समझ में आई कि नहीं? ये बात समझ में आई कि नहीं? एकदम क्लियर हो गया कि नहीं? बता दो, एकदम क्लियर हो गया कि नहीं? ये बात समझ में आई? एकदम लॉजिक है, सब कुछ लॉजिकल है। जो तुम पढ़ते हो नेटवर्क थियरी में वही सब लॉजिक्स यहां अप्लाई करने और कुछ नहीं है भाई साहब, एकदम सब कुछ वही है, एकदम लॉजिकल चीजें हैं, एकदम कनेक्ट करने करने लगेंगे तो एकदम कनेक्ट होता जाएगा। एकदम क्लियर है, है ना? एकदम क्लियर है। हाँ बिल्कुल बेटा भैरव मंडल, यही तो यूनिलैटरल है, दोनों डायरेक्शन में एक जैसी कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, वही तो है, बिल्कुल सही बात है, है ना। भैरव मंडल नेटवर्क थियरी बेटा पढ़े हो तो उसको अप्लाई करना भी सीखो ना, कि यहाँ पे नेटवर्क थियरी अलग से थोड़ा पढ़ाया जाएगा, ठीक है, उस चीज को कॉमन सेंस यूज करो ना। ये बात इतनी क्लियर हो गई। When P end is at higher potential, higher potential लिखते जाना, कंपेयर टू, साथ में compare to N end, then diode is said to be, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, diode is said to be forward bias. इसीलिए आप पढ़ते हो, पढ़ा होगा कि डायोड फॉरवर्ड बायस में ही करंट अलाउ करता है। जब पी एंड का पोटेंशियल हायर होगा कंपेयर टू एन एंड, उसको हम कहते हैं diode is at forward bias mode and then only current can flow from P N junction diode in the direction of P to N, है ना। करंट हमेशा पी से एन डायरेक्शन में फ्लो हो सकती है, जैसे कल जो डिवाइस लिए थे वही वाली प्रॉपर्टी आ रही है यहाँ पे, है ना। तो अगर ये इंड हायर और ये लोअर पे है, मतलब इसके कंपेयर में ये हायर पे या इसके कंपेयर में ये लोअर पे है, सो हम कहेंगे कि ये P N junction diode forward biased mode में है और तब ये करंट फ्लो करा सकता है from P to N direction. देखेंगे फॉरवर्ड बायस केस में भी अप टू सर्टेन वोल्टेज तक करंट ऑलमोस्ट निग्लिजिबल होती है, वो केस अभी कैरेक्टरिस्टिक से देखेंगे, ठीक है ना। चौथा चौथा पॉइंट क्या है, ये समझ में आ गया, इतना पॉइंट क्लियर हो गया है ना। तो चौथा पॉइंट मैं लिख देता हूं, ठीक है ना, ठीक है। Diode diode doesn't allow current to flow from N to P, है ना। That is if N is at higher potential, N is at higher potential compare to P end, compare to P end, then then अब देखो आपने दूसरा पॉइंट क्या कहा कि अगर आप ये डायोड एन से पी डायरेक्शन में करंट अलाउ नहीं करेगा, एन से पी डायरेक्शन में करंट कब फ्लो कराना चाहेगा आपका सोर्स या कोई भी, करंट एन से पी कब फ्लो होना चाहेगी, कब? जब एन इंड आपका हायर पोटेंशियल पे होगा और पी इंड आपका लोअर पोटेंशियल पे होगा, है ना, पी इंड आपका लोअर पोटेंशियल पे होगा, यही तो पॉसिबल है। डायोड से करंट एन टू पी कब फ्लो होना चाहेगी? भाई करंट तो कोई सोर्स फ्लो कराएगा, कोई तो एक्सटर्नल सोर्स लगाओगे वही तो करंट फ्लो कराएगा। वो सोर्स आपका एन टू पी करंट कब फ्लो कराना चाहेगा, कब? जब एन इंड हायर पोटेंशियल पे होगा पी इंड के कंपेयर में, तभी तो करंट हायर से लोअर की तरफ फ्लो होना चाहेगी। लेकिन डायोड कहेगा भैया नहीं नहीं नहीं, मैं एन टू पी करंट तुम्हें नहीं फ्लो कराना दूंगा, तुम चाहे कितना भी ज्यादा पोटेंशियल लगा लो एन इंड पे और पी इंड पे भी कितना लो पोटेंशियल लगा लो, करंट चाहेगी हाई से लो फ्लो होना, लेकिन डायोड की ये कैरेक्टरिस्टिक है, ये N to P current flow होने ही नहीं देगा। तो अगर आपने एन इंड को हायर पोटेंशियल पे रखा है, पी इंड को लोअर पे रखा है, तो करंट फ्लो होना चाहेगी हायर से लोअर की तरफ, that is from N to P. लेकिन ये डायोड कहेगा भैया नहीं नहीं, एन टू पी मैं नहीं फ्लो होने दूंगा, रुक जाओ यहीं पे बैठे रहो, बस पोटेंशियल लगा के अपना, ठीक है ना, तो नहीं फ्लो होने देगा, है ना। That is from N is at higher potential compare to P end, then current won't flow, then current won't flow, won't flow through diode, through diode, and in this case, in this case diode is said to be reverse bias, है ना। अगर एन इंड हायर पोटेंशियल पे है कंपेयर टू पी इंड, तो हम कहते हैं डायोड किसमें है, रिवर्स बायस में है, है ना, उसको हम कहते हैं रिवर्स बायस में है। जब एन इंड हायर पोटेंशियल पे होता है पी इंड के कंपेयर में, है ना, तो करंट फ्लो होना चाहती है एन टू पी डायरेक्शन में, जिसको डायोड अलाउ नहीं करता है, और इस बायसिंग मोड को हम कहते हैं reverse bias mode. N end का हायर पोटेंशियल पे होना compare to P end is said to be reverse bias, and in case of reverse bias current is trying to flow from N to P direction through diode, and that that doesn't allow by the diode, so that the current won't flow from N to P direction in case of reverse bias. इतने पॉइंट्स क्लियर हो गए तो अब मैं डायोड इक्वेशन लिखने जा रहा हूं, है ना, रिवर्स बायस, ठीक है। इतने पॉइंट क्लियर हो गए, सबने नोट डाउन कर लिए। यूनिडायरेक्शनल बात वही है, हाँ बिल्कुल बेटा बात वही है, unidirectional unilateral more or less same thing, है ना, ठीक है ठीक है।
ठीक है, नोटेड और क्लियर हो गया logically. Reverse bias forward bias जो पढ़ते थे एकदम क्लियर हो गया, प्यार से एकदम क्लियर हो गया, एकदम प्यार से क्लियर हो गया, एकदम लॉजिकल वे में क्लियर हो गया। बस डायोड की एक कैरेक्टरिस्टिक याद रखो कि P से N current allow करता है, N से P allow नहीं करता, that's it. और उसी के दम पे ये सारे चीजें आपने लॉजिकल वे में लिख दिया, फॉरवर्ड बायस क्या है, रिवर्स बायस क्या है, सब कुछ, है ना। नोटेड, क्लियर हो गया एकदम अच्छे से। नोटेड के अलावा क्लियर होना भी जरूरी है, नोटेड तो कर ही लोगे, मैं नोट बनवा दूंगा तुम सब लिख लोगे, ठीक है ना, ठीक है बेटा। वो ई डी सी का पार्ट है ना sir, P to N current क्यों फ्लो होता है, वो ई डी सी, ई डी सी अगर तुम ई सी के हो तो तुम ई डी सी जब पढ़ोगे तो तुम्हें समझ में आएगा, है ना। इक्विलिब्रियम पे डायोड कैसे होता है, कितना डिफ्यूजन होता है, कितना ड्रिफ्ट होता है, जब रिवर्स बायस करते हैं तो करंट क्यों नहीं फ्लो होती है, क्यों ब्लॉक करता है डायोड, वो सारी चीजें जब आप फर्मी लेवल डायग्राम और उसका जो पूरा बनाते हैं, मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड की एनालिसिस करते हैं, डिप्लीशन विड्थ की एनालिसिस करते हैं, बहुत कुछ चीजें होती हैं ना। बिल्ट इन इलेक्ट्रिक फील्ड का कॉन्सेप्ट आता है, बिल्ट इन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से current N to P N to P direction में ज़्यादा नहीं फ्लो हो पाती है ना, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है ना। केवल माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से रिवर्स करंट होती है, ठीक है ना, है ना। तो वो ई डी सी का पार्ट है बेटा। तो अगर आप ई सी के हो तो ई डी सी में ये सब चीजें मैं पढ़ाऊंगा। पी एन जंक्शन जो यहाँ बनाया था ना, यहाँ P type material, N type semiconductor, ये सब चीज ई डी सी में आप पढ़ोगे, है ना। तो पी और एन मटेरियल के बारे में जब पढ़ लोगे, उसके बाद पी एन जंक्शन जब बनाएंगे तो उसका फर्मी लेवल कैसा बनेगा, उसका बैंड स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, करंट क्यों फ्लो होगी क्यों नहीं होगी, कितना डिफ्यूजन होगा, कितना, सब कुछ पढ़ेंगे। समझ में आई बात, है ना। तो अभी आपको ये मानना पड़ेगा कि पी से एन करंट अलाउ करता है, क्योंकि डायोड में ये एनालॉग में डायोड का एप्लीकेशन है कि डायोड की जो कैरेक्टरिस्टिक है बेसिक आपको पता हो और उससे सर्किट हमें बनाना, सर्किट की एनालिसिस करनी है रेदर देन डायोड के बारे में डिटेल में पढ़ना है ना, उस सर्किट्स के बारे में, ठीक है ना। क्लियर हो गया है ना। चलो अब आते हैं बात की डायोड की करंट इक्वेशन। करंट तभी हम कैरेक्टरिस्टिक ड्रा करेंगे ना। Current equation of diode, current equation of diode note down कर लो, है ना, हेडिंग डाल लो करंट इक्वेशन। अब जो पढ़ने जा रहा हूं यहां से न्यूमेरिकल्स आते हैं और बेहतरीन बेहतरीन न्यूमेरिकल करने वाला हूं मैं, आपको एकदम खिल जाएगा दिमाग, एकदम आपका ओपन हो जाएगा। डायोड की करंट इक्वेशन पढ़े होंगे आप में से बहुत लोग हो सकता पढ़े होंगे, लेकिन आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ये श्योर है, ठीक है ना, क्लियर। चलो डायोड की करंट इक्वेशन। अब देखो डायोड की करंट इक्वेशन लिखते वक्त कई बार ये चीजें आपको करंट इक्वेशन लिख दिया जाता है, आपको ये बताया नहीं जाता कि ये है क्या, क्या नहीं है, कैसे है, क्यों है, क्या है, ठीक है। चलो मैं बता देता हूं। ये देखो, ये है करंट आईडी। हम कौन सी डायरेक्शन की करंट लिख रहे हैं? डायोड इक्वेशन में मैं अगर आईडी लिख रहा हूं, जिसको मैं कह रहा हूं डायोड करंट, तो वो मैं कौन सी डायरेक्शन की करंट लिख रहा हूं? जो पी टू एन डायरेक्शन की करंट है।
मतलब अगर करंट इसी डायरेक्शन में है तो I D positive होगा, करंट अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो I D क्या होगा, निगेटिव होगा। तो जो करंट डायोड करंट इक्वेशन लिखी जाती है उसमें जो I D होती है वो किस डायरेक्शन की करंट मानी जाती है, पी टू एन डायरेक्शन। क्योंकि मैंने कल भी कैरेक्टरिस्टिक जब आई we draw किया था डिवाइस का तो उसमें करंट की डायरेक्शन मेंशन थी। और जो वोल्टेज एक होता है V D voltage, diode voltage, वो हम उसको कैसे मेजर करते हैं, पी टू एन मेजर करते हैं। मतलब देखो ध्यान से, ये V D होता क्या है, ये प्लस माइनस इसको V D मानते हैं, पी इंड को हम प्लस मानते हैं V D measure करने के लिए, एन इंड को माइनस मानते हैं। तो V D is nothing but V P minus V N, P end का वोल्टेज माइनस एन इंड का वोल्टेज, इसको हम डायोड वोल्टेज V D बोलते हैं। जैसे डिवाइस में भी प्लस माइनस दिखाया था ना कि उसके अक्रॉस we voltage हम कैसे मेजर करेंगे, इस इंड को प्लस मानेंगे, इस इंड को माइनस, और नेट वोल्टेज होता क्या है, V plus minus V minus. समझ में आई ये बात, क्लियर हो गई कि डायोड में जो डायोड करंट I D हम इक्वेशन लिखने वाले हैं उस I D की डायरेक्शन हम क्या मानते हैं, पी टू एन डायरेक्शन के लिए मानते हैं। वो डायोड I D है ना, जो करंट इक्वेशन में I D है उसकी डायरेक्शन हम क्या अज्यूम करते हैं, I D है, उसके लिए हम वो करंट इक्वेशन लिखते हैं। और नॉर्मली ये करंट फ्लो भी कराता है पी टू एन, तो आपको सिंपल है याद करना। और जो डायोड के अक्रॉस वोल्टेज V D है जो करंट इक्वेशन में आएगा वो हम पी टू एन मेजर करते हैं, मतलब V P minus V N, P end को हायर और एन इंड को लोअर मान के, है ना। हमारे लिए हमेशा पी इंड प्लस इंड पे है, है ना, और एन इंड हमारा माइनस इंड है for the calculation of V D voltage, है ना। V P may be lower than V N, तो V P minus V N क्या हो जाएगा, negative. V P may be higher than V N, तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो this V D could be positive, this V D could be negative, लेकिन मेजरमेंट V D का हमेशा होगा V P minus V N से। हमारे लिए हमारा ये प्लस इंड है और ये माइनस इंड है for the measurement of V D voltage across the diode, ठीक है। तो आप करंट इक्वेशन लिखते हैं क्योंकि ये छोटी छोटी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, कल डिवाइस में भी देखा था। अब देखो ये I D की इक्वेशन में लिखता हूं, तभी मैं कैरेक्टरिस्टिक इसी इक्वेशन से ड्रॉ करूंगा आपको, है ना, इसी इक्वेशन से कैरेक्टरिस्टिक को मैं ड्रॉ करूंगा, ठीक है। चलो I D, I D की वैल्यू होती है I naught, I naught e to the power V D upon V T, है ना। यहाँ ईटा कुछ नहीं आता है, जो लोग ईटा, है ना, जनरल इक्वेशन यही है, ये नहीं सिलिकॉन के लिए V D upon two V T हो जाएगा, जर्मेनियम के लिए V D, ऐसा कुछ नहीं। ये सबके लिए किसी भी P N junction diode, whether it is design from silicon, whether it is design from germanium, it doesn't matter, है ना। V D upon V T आता है। ईटा कब आएगा मैं बताऊंगा आगे आपको, अभी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, थोड़ा परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बता दूंगा ईटा कब आएगा, वो ईटा का सिग्निफिकेंस क्या होता है आगे बताऊंगा। तो व्याकुलता अगर होगी तो व्याकुलता को थोड़ा कंट्रोल करना, धीरे धीरे चीजें सीखेंगे, ठीक है ना, ठीक है।
बेटा राजकुमार अभी थोड़ा सा, राजू थोड़ा सा पेशेंस रखो बेटा, धीरे धीरे चीजें सीखो, है ना, एक ही बार में मत सीख लो सारी चीजें, ठीक है। आप ऑलरेडी कुछ ना कुछ पढ़े होंगे, इसीलिए आपको थोड़ा कौतूहल या व्याकुलता ज्यादा रहती है, टेंशन ना लो, थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है। ये आपने नोट डाउन कर लिया। ये है आईडी करंट, जो हम किस डायरेक्शन की माने, पी टू एन डायरेक्शन। तो अगर आईडी पॉजिटिव आएगा मतलब करंट पी टू एन है, आईडी अगर निगेटिव आया तो करंट क्या है, यानी कि करंट एन टू पी है। समझ में आई बात? तो ये आईडी कौन सी डायरेक्शन की करंट हम माने हैं, हमारे लिए आईडी क्या है, पी टू एन डायरेक्शन की जो करंट है वो हमारे लिए आईडी है। तो हमारी अगर एक्चुअल करंट भी इसी डायरेक्शन में आ गई तो ये पॉजिटिव आ जाएगा, अगर हमारी करंट अपोजिट डायरेक्शन में आ गई तो ये क्या आ जाएगा, निगेटिव। या हम कहें आईडी पॉजिटिव आ गया तो जो डायरेक्शन हमने माना था उसी डायरेक्शन में करंट है, आईडी अगर निगेटिव आ गया तो जो डायरेक्शन हमने माना था उसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट है। यही तो आप सीखते हो करंट में, है ना। तो हमारे लिए आईडी जो करंट है इस इक्वेशन में इस डायरेक्शन वाली हमने ली है करंट, ठीक है ना, उसी के रिस्पेक्ट में ये इक्वेशन लिखी हुई है। क्लियर? क्लियर हो गया कि है ना? <clears throat> हाँ बेटा, फिक्स्ड इक्वेशन ही तो है, फिक्स्ड इक्वेशन ही तो है, है ना। अभी इसके बारे में सब एनालिसिस करेंगे, है ना, इसके बारे में सब एनालिसिस करेंगे। ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और इस इक्वेशन से question double E E C I N सबको आया है, और इस इक्वेशन के बारे में थोड़ा भी कंफ्यूजन है तुम्हें, तुम क्वेश्चन गलत करके आ जाओगे, ठीक है ना। वीडी कौन सा वोल्टेज है, इसको कहते हैं diode voltage. V D is nothing but diode voltage, voltage across diode, voltage across diode measured from P to N, है ना, that is equal to V P minus V N. तो यहां जब भी वीडी की वैल्यू रखोगे इस इक्वेशन में तो वीपी माइनस वीएन की जो वैल्यू होगी वो वीडी की वैल्यू यहां रखोगे, ठीक है। हमेशा याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, क्योंकि ये सब चीजें फिक्स होना जरूरी। जैसे डिवाइस में प्लस माइनस we fix था, उसी के रिस्पेक्ट में कैरेक्टरिस्टिक हमने ड्रॉ किया था। वीटी क्या है, इसको कहते हैं थर्मल वोल्टेज, थर्मल वोल्टेज, ये वैल्यू नॉर्मली गिवन होती है, या वोल्टेज इक्विवेलेंट और voltage equivalent, voltage equivalent of temperature, voltage equivalent of temperature इसको कहते हैं। ये होता क्या है, के टी अपान क्यू, ये के टी अपान क्यू के बराबर होता है। जहां पे के क्या है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट लिख लेते हैं, के क्या है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, है ना, बोल्ट्जमैन्स कांस्टेंट, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की वैल्यू I think क्या होती है, one point three four into ten की power minus twenty three joule per kelvin. T क्या है, टेम्परेचर इन केल्विन, जिस टेम्परेचर पे डिवाइस ऑपरेट कर रहा है, नॉर्मली रूम टेम्परेचर पे। भैया डायोड अगर लगा है मेरे किसी भी चीज में, मेरे जैसे कैमरे में डायोड लगा है, तो डायोड अभी किस टेम्परेचर पे काम कर रहा है, जो इस रूम का टेम्परेचर है भाई साहब, ठीक है। टेम्परेचर टी इन केल्विन, और क्यू क्या है, चार्ज है वही जो Q is equal to one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, है ना। अब देखो यहां एक चीज इंपॉर्टेंट क्या है, यहां पे नोट डाउन कर लो, वीटी की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली क्या होती है, point zero two five nine volt, या इसी को हम लिख सकते हैं twenty five point nine milli volt. इसी को अप्रोक्सीमेटली कई बार ट्वेंटी सिक्स मिली वोल्ट दिया रहता है। At at T is equal to three hundred Kelvin, which is also called as standard standard room temperature, standard room temperature. तो केल्विन में तीन सौ केल्विन या टेम्परेचर को डिग्री सेल्सियस में लोगे तो सत्ताईस degree centigrade is said to be standard room temperature. तो कभी भी क्वेश्चन में रूम टेम्परेचर वर्ड लिख के आ जाए, है ना, तो उसको आप क्या मानोगे, वो T is equal to three hundred kelvin की बात कर रहा है। और अगर टेम्परेचर कभी नहीं गिवन हो तो बाय डिफॉल्ट आप क्या मानते हो, डिवाइस किस टेम्परेचर पे काम कर रही है, स्टैंडर्ड रूम टेम्परेचर पे काम कर रही है, क्योंकि वही नॉर्मली हमारा रेफरेंस है, ठीक है। तो हम तीन सौ केल्विन को स्टैंडर्ड रूम टेम्परेचर मानते हैं। तो अगर यहां T की वैल्यू तीन सौ केल्विन रख दोगे, क्योंकि देखो टेम्परेचर वीटी, ये थर्मल वोल्टेज वीटी किस पे डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर T पे। क्यों? क्योंकि K तो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, ये तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, ये तो कभी चेंज होगा नहीं। Q भी कांस्टेंट है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ये भी कभी नहीं चेंज होगा। अगर T जो टेम्परेचर है चेंज होगा जिसपे डिवाइस ऑपरेट कर रही है, थर्मल वोल्टेज वीटी की वैल्यू चेंज होगी। और normally device standard room temperature पे हम मानते हैं ऑपरेट कर रही है, उसी के रेफरेंस में हम सारे कैलकुलेशन करते हैं। तो standard room temperature T is equal to three hundred kelvin को कहा जाता है। यहाँ टी को केल्विन में रखोगे, थ्री हंड्रेड केल्विन यहाँ जब वैल्यू रख दोगे, कैलकुलेट करोगे सारी वैल्यू रख के, तो ये आएगा point zero two five nine volt, जिसको मिली वोल्ट में बदलोगे ट्वेंटी फाइव पॉइंट नाइन या ट्वेंटी सिक्स मिली वोल्ट। तो normally standard room temperature is equivalent to twenty six milli volt, है ना। ये छब्बीस मिली वोल्ट इसकी वैल्यू होती है अप्रोक्सीमेटली। कई बार क्वेश्चन में आपको मेंशन रहता है, नहीं मेंशन है तो छब्बीस मिली वोल्ट लोगे, मेंशन होगा तो इसकी वैल्यू गिवन होगी क्वेश्चन में। और कई बार कैलकुलेशन इजी बनाने के लिए छब्बीस मिली वोल्ट की जगह वो पच्चीस मिली वोल्ट दे देते हैं। पच्चीस थोड़ा उससे डिवाइड और मल्टीप्लाई करना इजी हो जाता है ना, ठीक है। ये दो चीजें इसके बारे में क्लियर हो गई। तीसरी चीज आई नॉट क्या है, आई नॉट इसको कहते हैं रिवर्स सैचुरेशन करंट, इसका नाम है रिवर्स सैचुरेशन करंट, इसकी नाम है, ठीक है ना। रिवर्स सैचुरेशन करंट है, है ना। ये क्या है, इट, ये भी केवल किस पे डिपेंड करती है, it depends on temperature only, इन सब की ई डी सी में हम अलग से एनालिसिस करते हैं सारी चीज़ों की, क्योंकि ये ई डी सी वाला पार्ट है, यहाँ पे हमें बस इसकी ज़रूरत है इसलिए हम पढ़ रहे हैं। It is said to be reverse saturation current. It depends on temperature only. अगर टेम्परेचर फिक्स है, ये रिवर्स सैचुरेशन करंट क्यों कहा जाता है? अगर आपका डायोड रिवर्स बायस में है, कब रिवर्स बायस में होगा? जब एन इंड हायर पोटेंशियल पे होगा पी एंड के कंपेयर में, तो एक स्मॉल करंट तब भी फ्लो होती है। हमने आइडियली क्या बोला? आइडियली इस आई नॉट की वैल्यू जीरो होती है, लेकिन I naught is of the order of pico ampere, nano ampere, जबकि नॉर्मल जो करंट डायोड से फ्लो होती है वो मिली एम्पियर के ऑर्डर की होती है, और मिली और नैनो एम्पियर में दस लाख गुना का डिफरेंस है। नैनो is ten की power minus nine, milli is ten की पावर माइनस थ्री, तो इन दोनों में डिफरेंस कितने का? टेन की पावर सिक्स का। टेन की पावर सिक्स मतलब दस लाख। तो जो मिली एम्पियर में करंट फ्लो हो रही है वो दस लाख गुना है नैनो एम्पियर करंट से। इसीलिए रिवर्स बायस के केस में जो करंट फ्लो होती है जो नैनो एम्पियर के ऑर्डर की होती है, that is इतनी स्मॉल है कि उसको हम ऑलमोस्ट जीरो मान लें या निग्लेक्ट कर दें तो कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आई बात? तो रिवर्स बायस में करंट आइडियली हम मानते हैं कि जीरो फ्लो हो रहा है, that current is of the order of nano ampere और pico ampere and we neglect it normally. ये बात है, क्योंकि मिली एम्पियर के कंपेयर में उसको देखोगे, नॉर्मली डायोड, बी जे टी जो भी मॉसफेट हम यूज करते हैं उसमें करंट मिली एम्पियर के ऑर्डर की होती है, तो नैनो एम्पियर की करंट या पीको एम्पियर की करंट मिली एम्पियर के कंपेयर में बहुत स्मॉल है, दस लाख गुना स्मॉल है, या अगर टेन की पावर नाइन ले लोगे तो बिलियंस में आ जाएगा, है ना, बिलियंस टाइम्स स्मॉलर है। तो इतनी स्मॉलर करंट है उसको निग्लेक्ट कर सकते हैं। समझ में आ रही बात? इसलिए है ना, तो एक स्मॉल करंट रिवर्स बायस में फ्लो होती है, उसी को रिवर्स सैचुरेशन करंट कहते हैं। और ये जो करंट है आई नॉट, ये इंडिपेंडेंट होती है रिवर्स बायस वोल्टेज से। हमने ये करंट लिखा है, अगर बेसिकली ध्यान से देखोगे तो ये फॉरवर्ड बायस की करंट आईडी है, क्योंकि फॉरवर्ड बायस में current P to N flow होती है। इसका कैलकुलेशन किया गया in terms of reverse bias current I naught. इसका ये कहीं से मतलब नहीं कि आईडी रिवर्स बायस की करंट हो गई, है ना। ये ई डी सी का पार्ट है। ई डी सी में हम जब कैलकुलेशन करते हैं आईडी की, जो कि फॉरवर्ड बायस करंट, जो कि पी टू एन करंट है, पी टू एन करंट ही तो हम मान रहे हैं आईडी को, और उसको आप फॉरवर्ड बायस करंट कहते हो, वो आता है कैलकुलेट करके in terms of I naught. इसका ये कहीं से मतलब नहीं निकाल लो कि आईडी रिवर्स बायस की करंट है, उसका कैलकुलेशन होता है in terms of I naught and multiplied by some factor e की power V D upon V T minus one, ठीक है ना। तो आई नॉट जो है रिवर्स सैचुरेशन करंट है। ये सैचुरेशन करंट इसीलिए कहा जाता है कि रिवर्स बायस वोल्टेज चाहे तुम वन वोल्ट लगाओ, चाहे टू वोल्ट लगाओ, चाहे थ्री वोल्ट लगाओ, चाहे चार वोल्ट लगाओ, ये करंट I not change नहीं होती है। तो डायोड को रिवर्स बायस रखोगे तो हम कहते हैं आइडियली की करंट जीरो है, चाहे रिवर्स बायस वन वोल्ट से कर दो, चाहे रिवर्स बायस टू वोल्ट से कर दो, चाहे रिवर्स बायस थ्री से। अगर एन इंड हायर पोटेंशियल पे है पी इंड के कंपेयर में तो करंट ऑलमोस्ट जीरो फ्लो होगी, हम यही तो कहते हैं। तो एन इंड पी इंड के कंपेयर में चाहे वन वोल्ट से ज्यादा हो, एन इंड पी इंड के कंपेयर में चाहे टू वोल्ट से ज्यादा हो, एन इंड पी इंड के कंपेयर में चाहे तीन वोल्ट से ज्यादा हो, करंट हमेशा कांस्टेंट रहेगी और आई नाट के बराबर रहेगी रिवर्स बायस के केस में, एंड इसी को हम ऑलमोस्ट जीरो मान लेते हैं। इसीलिए इसका नाम है saturation current, because it is independent of applied reverse bias voltage. इसको लिख लो, it is independent of independent of applied reverse bias voltage, ठीक है ना। अभी इसी करंट इक्वेशन से सब कुछ एनालाइज कर लेंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है। It depends on temperature only, और इसके बारे में एक और है, it is said to be minority carrier current, है ना। ये ई डी सी का पार्ट है, ये बस लाइन आप याद रख लो, आपके इतने काम का नहीं है, मैं बस यहां लिखवा दे रहा हूं। माइनॉरिटी कैरियर करंट कहते हैं, है ना, करंट, माइनॉरिटी कैरियर करंट। अब देखो, it depends on temperature only, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। For every ten degree centigrade rise in temperature it gets double. ये टेम्परेचर के साथ बेटा बढ़ता है, हर ten degree centigrade rise temperature होने पे ये डबल हो जाता है, है ना। अगर आप तुम्हारा ऑपरेटिंग टेम्परेचर तीन सौ केल्विन है, अगर टेम्परेचर बढ़ के तीन सौ दस केल्विन हो गया, तो अगर तीन सौ केल्विन पे आई नाट की वैल्यू लेट से वन पीको एम्पियर थी, तो तीन सौ दस केल्विन पे आई नाट की वैल्यू टू पीको एम्पियर हो जाएगी, डबल हो जाएगा। For every ten degree centigrade rise in temperature. मतलब इसका है, इस इक्वेशन को ऐसे लिख सकते हो, आई नाट की वैल्यू अगर टेम्परेचर टी टू पे निकालनी है तो कैसे निकालोगे? आई नाट की वैल्यू अगर तुम्हें टेम्परेचर टी वन पे पता है, मल्टीप्लाइड बाई टू की power T two minus T one divided by ten. ये होती है इक्वेशन, ये होती है इक्वेशन, ठीक है। यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं, है ना। अब देख लो, अगर T to T one से दस केल्विन से ज्यादा है तो T two minus T one ten आएगा, टेन अपान टेन क्या हो जाएगा वन, तो I naught T one into two हो जाएगा कि नहीं, टू की पावर वन, तो टू टाइम्स हो गया कि नहीं टी वन टेम्परेचर के कंपेयर में आई नाट की वैल्यू टी टू टेम्परेचर पे, है ना। फिर दस डिग्री और बढ़ा दो, पहले दस डिग्री बढ़ाया फिर दस डिग्री और बढ़ा दो, तो T two minus T one आ जाएगा twenty, twenty upon ten two, two की पावर टू कितना आ गया फोर ना। पहले टेन डिग्री सेंटीग्रेड के लिए टू टाइम्स हुआ, फिर अगले टेन डिग्री के लिए फिर से उसका टू टाइम्स हो गया, तो टू इंटू टू कितना हो गया फोर टाइम्स हो गया।
तो हर टेन डिग्री सेंटीग्रेड के बाद पिछले का डबल हो जाएगा। तो तीन सौ से तीन सौ दस किए तो वन पीको से टू पीको, तीन सौ दस से तीन सौ बीस करोगे तो टू पीको से कितना हो जाएगा, उसका डबल हो जाएगा, क्योंकि तीन सौ दस से बढ़ा के तीन सौ बीस किए हो, टू इंटू टू फोर हो जाएगा, है ना। तो फोर इंटू वन हो गया कि नहीं, इनिशियल वैल्यू का फोर टाइम्स हो गया। हर टेन डिग्री सेंटीग्रेड के बाद डबल होता जाएगा पिछली वैल्यू का। थ्री ट्वेंटी से थ्री थर्टी करोगे तो फोर का डबल एट हो जाएगा, थ्री थर्टी से थ्री फोर्टी करोगे एट का डबल सिक्सटीन हो जाएगा। इतनी बात क्लियर हो गई तो बता दो मुझे, फिर मैं आगे बहुत सारी चीजें और बताने वाला हूं, ठीक है। भैरव मंडल बेटा थोड़ा पेशेंस रखा करो, अभी इस करंट इक्वेशन को एनालाइज करेंगे, थोड़ा पेशेंस रखो, थोड़ा सा चीजें है ना, चीजों में है ना एकदम चीजें ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होती, कुछ ग्रे चीजें भी होती हैं, है ना, हम उसको कई बार निग्लेक्ट करते हैं, हम ब्लैक एंड व्हाइट मानते हैं ना, तो थोड़ा सा पेशेंस रखो, है ना। ई डी सी में पढ़ोगे बेटा माइनॉरिटी कैरियर्स, क्योंकि जैसे एन टाइप मटेरियल होता है ना, सेमीकंडक्टर एक ऐसी चीज है जहां पे दो तरह के चार्ज कैरियर्स होते हैं जिससे करंट फ्लो होती है, एक होता है होल्स और एक होता है इलेक्ट्रॉन्स। जैसे एन टाइप सेमीकंडक्टर में मैंने क्या कहा था, निगेटिव, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन, तो माइनॉरिटी क्या हुए, होल्स। एन टाइप मटेरियल में इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं और होल्स भी होते हैं, लेकिन मेजॉरिटी में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, तो मेनली उन्हीं की वजह से करंट फ्लो होती है। पी टाइप मटेरियल में मेजॉरिटी में क्या होते हैं, होल्स, तो माइनॉरिटी में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, है ना। तो ये बात है, ठीक है ना। तो इसकी ज्यादा जरूरत नहीं है आपको, है ना, ये ई डी सी का पार्ट है, ई सी वाले पढ़ते हैं उनको ये सब डिटेल में पढ़ाया जाता है, आपके इतने इंटरेस्ट का नहीं है, आप यहाँ पे कंसंट्रेट करिए। बाकी सब लोग ई सी वाले जब ई डी सी पढ़ेंगे तो ये सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। अभी हम एनालॉग पढ़ रहे हैं तो इसमें इसकी जरूरत नहीं है, हमें डायोड के बारे में कंसंट्रेट ज़्यादा करना है, ठीक है ना। तो इसको नोट डाउन कर लो, ई सी में होगे तो वहाँ पे बहुत डिटेल में मैं पढ़ाऊंगा ई डी सी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। यहां तक नोटेड डाउन हो गया, नोटेड डाउन हो गया यहां तक, बता दो यहां तक नोट डाउन कर लिए हो तो मैं आगे इस इस कैरेक्टरिस्टिक को ड्रॉ करूं और इस इक्वेशन को फिर एनालाइज करूंगा। ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको एनालाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी है और इस पर डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना।